Palestine का मसला और हमारे हाथ में है क्या, यही एक बहुत बड़ा टॉपिक है जो आजकल चल रहा है। लेकिन आप लोग एक बात अपने जहन में रखिए कि ये लोग जो जी आर पी और रेटिंग्स के लिए Palestine के मसले को डिस्कस कर रहे हैं, ये सबसे बड़े दुश्मन है, इन्हीं की वजह से ये मसला इतना बढ़ा गया। इसका ट्विटर पे टॉप ट्रेंड है तो हम ट्वीट कर देंगे तो हमारा व्यूज आ जाएंगे, ये आ जाएगा, वो हो जाएगा। अगर Palestine को फ्री करना है, it is not a big deal. You are using the word Palestine which is nation, nation, nationalism, वो तो आप फ्री हो जाएंगे। हमारा मसला Palestine से नहीं है, हमारा मसला मसला बैतुल मुक़द्दस से है, Masjid E Aqsa से है। तो पॉइंट ये है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने इज्तिहाद किया था, मुसलमानों ने जो जमीन, जो इलाका बज़ोर शमशीर Fatah किया है, वो इलाका मुसलमानों की एक इज्तिमाई मलकियत है, वो उनसे कोई छीन नहीं सकता। बिल्कुल इसी तरह जिस तरह मस्जिद की जमीन पे आप कोई और घर नहीं बना सकता ना, एक मरतबा जो जमीन मस्जिद को दे दी बस दे दी, उसके बाद आप कोई मस्जिद की जमीन बेच के खा नहीं सकता। इसी तरह Palestine और एलिया यानी यरूशलेम मुसलमानों ने Fatah किया था, तो अब कोई और इस जमीन को बेच नहीं सकता। ताकि जब बालफोर डिक्लेरेशन हुई तो उसके अंदर यही पॉइंट आया। हम इसका एक जायजा लेते हैं। असूल क्या है? असूल ये है कि जिस जमीन पर उस मुसलमानों को आजादी ना हो वहां से हिजरत कर जानी चाहिए, ठीक है। फलस्तीनियों को अगर Palestine में आजादी नहीं है तो वो वहां से हिजरत कर जाए, अगर पाकिस्तानियों को वहां पर उनकी मजहबी आजादी नहीं है तो वो पाकिस्तान से हिजरत कर जाए। पॉइंट is that same, एक ही रूल है, एक ही जगह अप्लाई होगा। फलस्तीनी की आप बात करते हैं कि फलस्तीनी बच्चे शहीद हो रहे हैं, वो ये हो रहा है, वो वो हो रहा है, it hurts, क्योंकि मुसलमान एक जज्बे वाहिद की तरह। लेकिन the point is कि सूरह निसा के मुताबिक उनको हिजरत कर जानी चाहिए, एक बात। दूसरी बात ये कि इस सूरत हाल में उम्मत को क्या करना चाहिए? उम्मत को यहाँ पर यह करना चाहिए कि Capitalistic Boycott करें, सोशल डिसोबीडियंस, Capitalistic डिसोबीडियंस क्या है? It is not a matter of tweeting on the Twitter. ये ट्विटर पे ट्वीट करने की बात नहीं है, ना ही फेसबुक पे ये कोई बात करने की बात है। ये सब आप अपने पैसे के लिए कर रहे हो, अपने दिल में झांक के देखो आप किस लिए कर रहे हो। मसले की तरफ निशानदेही कोई नहीं कर। मसला क्या है? कायदे आज़म कहते हैं Israel is the illegal child of the West. The point is कि आपने क्या करना है, कि आपने जुलूस निकालना है, आपने धरने देने हैं, आपने फैजाबाद फिर ब्लॉक कर देना है, अपने बंदों को ही मारना है, आपने स्टेट बैंक की बिल्डिंग जला देनी है, आपने किसी गरीब की गाड़ी जला देनी है, आपने किसी के रोड ब्लॉक करके किसी बेचारे की इमरजेंसी को डिस्टर्ब करना है। आपने क्या करना है? आपने एक Capitalistic Boycott करना है। आफ्टर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हर चीज कैपिटल है, पैसा। एक कैपिटलिस्ट को आप कैसे कंट्रोल कर सकते हैं? आप उसको ये कह सकते हैं मैं आपकी चीज नहीं खरीदूंगा, ठीक है ना। तो कैपिटलिस्ट एड़ियां रगड़ता हुआ आपके पास आएगा। और कैपिटलिज्म जो सबसे ज्यादा है वो यहूद के अंदर है। क्यों? ड्यू टू इंटरेस्ट यूजुरी, सूद की वजह से। अगर आप उनकी चीजों का बायकॉट कर देंगे then you can make a bigger difference as to broke your own public private property. State Bank जलाएंगे आप पाकिस्तान को नुकसान करेंगे, लेकिन अगर आप uniliver ब्रदर का बायकॉट करेंगे you can do anything. अगर आप यहूद की तमाम चीजों का, पेप्सिको का बायकॉट कर दें, पेप्सी नहीं पीनी यार, पेप्सी की ये तो नहीं कह रहे ना कि आप पेप्सी पियो ही ना, ना आपके पास हजारों, आप कोक पी लो और दूसरे Brands है, आप उनकी कोक पी लो। जरूरी तो नहीं है कि आप पेप्सी पियो। पेप्सी का बायकॉट करना है एक इंटरनेशनल लेवल पे। तमाम मुसलमान कोई पेप्सी नहीं खरीदेगा, कोई लाइफ बॉय नहीं खरीदेगा, कोई सेफ गार्ड नहीं खरीदेगा, कोई डेटोल नहीं खरीदेगा, क्योंकि ये एक Capitalistic Boycott है। वो जुल्म जो आप Palestine पे कर रहे हैं, वो जुल्म जो आपने बैतुल मुक़द्दस पे किया, आपने मस्जिद अक्सा पे किया, ये उस जुल्म का रिटेलिएशन है। रिटेलिएशन ये नहीं होगा कि आप पब्लिक प्राइवेटी को प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाएं। रिटेलिएशन ये होगा कि आप एक Capitalistic Boycott करें, एक डिसोबीडियंस तहरीक चलाएं। आप यूटिलिटी स्टोर पे जाते हैं, हार्पिक की बोतल उठाई, हार्पिक के पीछे देखें क्या लिखा हुआ है, uniliver, छोड़ दो, नहीं लेना बच्चे, ये नहीं लेना, कोई और दूसरी ब्रांड उठा लो। कैपिटलिज्म, इससे क्या होगा? एक पॉइंट, आपकी अपनी इकोनॉमी बेहतर होगी। दूसरा पॉइंट, आपकी अपना जी डी पी ग्रो करेगा। तीसरा पॉइंट, आपके बंदे जो है वो क्या नाम है सतह गुर्बत से बाहर आएंगे, आप उनका अपना प्रोडक्ट खरीद रहे हैं। Boycott all the multinational companies. Balfour, जो बालफोर डिक्लेरेशन जिन्होंने दी फॉरेन मिनिस्टर इंग्लैंड का नाइनटीन सेवनटीन में, उन्होंने कहा कि Palestine में एक आजाद यहूदी रियासत कायम होगी। We can boycott Britain. क्यों? हम आईफोन के बगैर जिंदा रह सकते हैं, यस सो what, इन चीजों के बगैर जिंदा रह सकते हैं, लेकिन हम बैतुल मुक़द्दस के बगैर जिंदा नहीं रह सकते, क्योंकि अगर बैतुल मुक़द्दस पे उन्होंने कब्जा कर लिया तो बनु कीनका, बनु नजीर और बनु गतफान, तीन कबीले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी वहां पर मौजूद थे, मदीना में मौजूद थे, और ग्रेटर इसराइल के नक्शे में वो तीनों कबीले वहां पर मौजूद हैं, और उन लोगों ने उधर भी अपनी हुकूमत कायम करनी है। और अगर बैतुल मुक़द्दस आपके हाथ से निकल गया तो खाना काबा भी आपके हाथ से जाएगा और मदीना भी आपके हाथ से जाएगा। यही बहुत बड़ा पॉइंट है, इसको आप लोग पोस्ट करें। Not to matter discuss the trend, just to matter how to tackle this problem. Unilever का रिकॉर्ड क्या है? Twenty three point three billion dollar from Asia में नाइंटी परसेंट ममालिक जो है ना वो मुसलमान, तो मुसलमानों से वो ज्यादा रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं। और जब आप उनका Capitalistic Boycott करेंगे और ए पेंटीन, पेप्सिको, हार्पिक और ये सब चीजों का बाइकॉट करेंगे, वो लोग एड़ियां रगड़ते हुए आपके पास आए, क्योंकि जब आप उसको बाइकॉट कर देंगे उनका कैपिटल रुक जाएगा, कैपिटल रुक जाएगा। जो मुल्क इसराइल का साथ दे रहा है आप उसका भी बाइकॉट करें, फ्रांस का बाइकॉट करें, आप जर्मनी का बाइकॉट कर दें, आप इंग्लैंड का बाइकॉट कर दें, अमेरिका का बाइकॉट कर दें, आप कहेंगे आप तो अलग हो जाएंगे, नॉर्थ कोरिया अलग हो गया, सब चीजों का बाइकॉट करके भी वो अलग अकेला खड़ा हुआ है। And he can and they can making hydrogen bomb also, we can not even create our own hydrogen bomb. सरमायादारी जो है ना वो एक पॉइंट है, वो इसराइल की कमजोरी है, आप उसको यूटिलाइज करें। आप यूनिलीवर ब्रदर का बाइकॉट करें, यहूदी कंपनी उनका बाइकॉट करें, उनकी लिस्ट बनाएं कि यार ये ये यहूदी कंपनी आप इनका बाइकॉट करेंगे, कादियानी कंपनी है उनकी बाइकॉट करें। जब हम Capitalistic Boycott करेंगे उनको डैमेज कर सकते हैं, काफी हद तक डैमेज कर सकते हैं। लेकिन अगर हम जुलूस निकालेंगे Gaza पे बमबारी हो रही है, बीस बंदे शहीद हो गए, ये हो गए, वो हो गए, it doesn't matter. अगर आप नेशनलिज्म की बात करेंगे, मुस्तफवी खाक में इस बुत को मिला दे, nationalism is not a point. इस दौर में मैं और है जाम और है जम और, साकीन बिना की रविश लुत्फ सितम और, मुस्लिम ने भी तामीर किया अपना हरम और, तहजीब के आजर ने तरशवाए सनम और, इन ताज़ा खुदाओं में बड़ा सबसे वतन है, जो पैरहन इसका है वो मजहब का कफन। आप लोगों को अक्ल से काम ले होगा, क्योंकि आप लोग पढ़े लिखे लोग हैं, आप लोग जाहिलों की तरह बाहर नहीं निकलेंगे। ट्रॉली ले जा रहे हैं, आप इम्तियाज सुपर मार्केट में जा रहे हैं, आप सी एस डी में जा रहे हैं, आप हाइपर मॉल में जा रहे हैं, आप जो जोन से भी क्या नाम है शॉपिंग मॉल में जा रहे हैं, आप वहां पर बोतल उठाएंगे, आपको हार्पिक की जरूरत है, आप हार्पिक उठाएंगे, आप देखेंगे पीछे uniliver लिखा हुआ है, वहां पर रख दो वापस, ये नहीं लेना, कोई और ले लो, पाकिस्तानी कोई लोकल प्रोडक्ट ले लो, लेकिन ये नहीं लेना। क्यों? We boycott. हम बाइकॉट करेंगे ऑटोमेटिकली ये असर जो है ना ये ऊपर तक जाएगा कि शायद बड़ी कंपनीज हैं, ये एड़ियां रगड़ते हुए आपके पास आएंगे, yes we can free Palestine but please हमारे प्रोडक्ट ले लो। यही पॉइंट था, यही मैं आपको बताना चाहता था। यही बैतुल मुक़द्दस हमारे कदमों में डालेंगे अगर हम इस चीज को अपनाएंगे, और हमारे पास कोई चारा नहीं है तो इसको टेक्निकली डील करें। तहजीब के आजर ने तरशवाए सनम, और ये कुछ और सनम है, ठीक है ना। Don't follow Twitter trend, don't follow TikTok trend, just to follow Islam. Allah.